नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम राजीव है और आप देख रहे हो Filmi Opinion. तो अब हम आपके लिए रिव्यू करेंगे इस हफ्ते में रिलीज हुई दो बड़ी कंटेंट की, जिसका पहला तो है जो Ajay Devgn की मूवी भोला, जो डायरेक्टली थिएटर में रिलीज हुआ है। दूसरा जो है sarahalikhan की ओटीटी में रिलीज हुई नई ओरिजिनल फिल्म जिसका नाम है आपका Gaslight. तो ये दोनों कंटेंट के बारे में डिटेल्स में बात करेंगे इस वीडियो के अंदर में। रिक्वेस्ट एक ही है, वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देखिएगा। कुछ भी अगर आपको पसंद आता है तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। देखिए, फर्स्ट ऑफ ऑल भोला, जिस फिल्म की बारे में ऑलरेडी इसका टीजर और ट्रेलर आने के बाद काफ़ी ज़्यादा चर्चाएं जो हो रही थी वो इसी को लेके, क्योंकि ये साउथ की बहुत ही सुपरहिट मूवी काइथी की ऑफिशियल रीमेक है। और उससे भी बड़ी बात है कि काइथी की जो म्यूजिक डायरेक्टर जैसे रवि बासरूर हो गए या फिर मान लीजिए उनकी जो डायरेक्टर आपके Lokesh Kanakraj हो गए, तो वही वो सब लोग इसके साथ, इस प्रोजेक्ट के साथ भी जुड़े हुए थे। Lokesh Kanakraj ने यहाँ पे जो स्क्रिप्ट है या फिर मान लीजिए जो स्क्रीन प्ले है, डायलॉग्स है, वो सब उन्होंने ही लिखा है। तो वो जो फील, जो काइथी का जो मतलब ओवरऑल जो फील लोगों को मिला था, जो उस इम्पैक्ट जो क्रिएट हुआ था, वो सब करने का भरपूर प्रयास जो है इसके अंदर में किया गया है। तो Ajay Devgn निर्देशित ये फिल्म कैसा रहा दोस्तों? अगर आपने कैथी नहीं देखी है तो आपको थोड़ा सा कहानी जो है वो याद दिला दे। तो पहली है कि पुलिस जो है वो एक बहुत ही बड़ी कॉन्साइनमेंट एक पर्टिकुलर मतलब ऑर्गेनाइजेशन का पकड़ा है जिसमें करोड़ों का सामान है, और उसको जब्त करने के बाद वो जो ऑर्गेनाइजेशन है डेफिनेटली वो मतलब आप बोल सकते हैं इलीगल काम करते हैं, इलीगल धंधा करते हैं, तो वो उसको मतलब फिर से वापस लेने की कोशिश कर रहे हैं। और इसके इन दोनों के ये जो दोनों पक्ष जो है, इन दोनों के बीच में आके खड़ा होता है एक इंसान जिसका नाम है भोला। वो कहाँ से आया है, क्या करता है, क्या नहीं करता है, इसके बारे में किसी को कुछ पता नहीं है, लेकिन वो सिंगल हैंडेडली बड़े-बड़े ग्रुप्स जो है मतलब दस बीस पंद्रह आदमी को मार गिरा सकता है। तो क्या है इसके पीछे राज, वो जानने के लिए आपको सिनेमा घर में जाके ये फिल्म देखनी पड़ेगी। तो दोस्तों पॉजिटिव क्या लगा? फर्स्ट ऑफ ऑल इसका जो एक्शन है, जैसे कि टीजर ट्रेलर में आपने देखा है, तो एक्शन कमाल के हैं। हाँ, थोड़ी बहुत वीएफएक्स है या फिर मान लीजिए बॉडी डबल का इस्तेमाल तो डेफिनेटली की गई है, लेकिन इस उम्र में भी Ajay Devgn ने जैसा एक्शन इस फिल्म के अंदर में किया है वो काबिल तारीफ है। बहुत ही बढ़िया लग रहा है वो एक्शन सीक्वेंसेस में, और एक्शन कोरियोग्राफी मोर इंपॉर्टेंटली वो भी ब- कमाल की है। बहुत ही बढ़िया एक्शन कोरियोग्राफी इसके अंदर में आपको देखने के लिए मिलेंगे। दूसरा चीज़ जो मुझे पॉजिटिव लगा है इस पर्टिकुलर फिल्म के अंदर में वो है इसका बैकग्राउंड स्कोर। रवि बसरूर का जो मतलब ओरिजिनल टेम्पलेट है उससे हटके इसके लिए जो अलग सा एक फील, जो माहौल उन्होंने बनाया है वो कमाल की है, बहुत ही बढ़िया लग रहा है। उसी के साथ कहेंगे कि Ajay Devgn जो अपने आंखों से एक्टिंग करते हैं तो उनका भी परफॉर्मेंस काफ़ी बढ़िया है। जो उनका इंट्रोडक्शन सीन है जहाँ पे तब्बू जो पुलिस ऑफिसर है उनको एक चीज़ के लिए पूछता है, तो देखिएगा उन वो आंसर करते हैं, वो आंख से आंसर करते हैं। तो वो जो, जो कहावत है कि Ajay Devgn अ, मतलब known for the method acting and all, उस चीज़ को इसकी इस फिल्म के अंदर में रखा गया है जो मुझे बहुत ही बढ़िया लगा है। अब दोस्तों और भी काफ़ी बहुत सारी चीज़ें हैं, जैसे कि मैं कहूँगा इसमें जितने भी एंटागोनिस्ट है उन लोगों को इतना प्रायोरिटी दिया गया है कहानी के अंदर में, इतना हाईलाइट किया गया है कि एक मतलब हीरो के साथ एक विलन का जो टक्कर है वो एकदम कांटे की टक्कर लग रही है। स्पेशली दीपक डोबरियाल, मतलब कमाल का उनका मेकओवर है, कमाल का उनका परफॉर्मेंस है। और मैं शॉक हो गया कि दीपक डोबरियाल जैसे मतलब जो आप बोलते हैं कि सह अभिनेता है या फिर कॉमेडी करते हैं, वो इस किरदार में कैसे फिट बैठ गए। वैसे सेम चीज़ जो है वो गजराज राव के लिए भी एप्लीकेबल है, उनका भी कैरेक्टर उस तरीके से इतना मतलब बढ़िया तरीके से लिखा गया और जैसे उन्होंने भी परफॉर्म किया, जैसे उनका लुक्स वगैरह दिया गया है, वॉइस जैसे उन्होंने इसके अंदर में डाला है, वो कमाल की लग रही है। तो ये जो एक चीज़ होती है कि एक स्क्रीन प्लेन के अंदर में, एक कमर्शियल मास मसाला मूवी के अंदर में जितना एंटागनिस्ट को प्रायोरिटाइज आप करोगे, फिल्म उतना ही ज़्यादा लोग पसंद करेंगे, वो वाला चीज़ यहाँ पे है। और उसी के साथ मैं कहना चाहूँगा कि दोस्तों इस फिल्म की दो तीन चीज़ें हैं जो मुझे थोड़ा कम लगा है। जैसे कि मुझे यहाँ पे हीरो मतलब भोला का जो एंट्री सीन है वो मुझे उतना गूज़बम्प्स नहीं देती है, जो इस टाइप की मूवीज़ में होना बहुत ही ज़रूरी है, लेकिन वैसा मुझे लगता नहीं, वैसा फील नहीं होता है जब ajaydevgan को पहली बार दिखाया जाता है। दूसरा चीज़ कहूँगा कि संजय मिश्रा का जो किरदार है उस किरदार में करने लायक और कहने लायक बहुत कुछ हो सकता था, लेकिन उतना ज़्यादा स्क्रीन प्रेजेंस और उतना तगड़ा डायलॉग्स उनको दिया नहीं गया है जिससे वो कमाल का परफॉर्मेंस, वो बहुत ही कमाल के एक्टर है, तो उनका परफॉर्मेंस निखर के आए। तो ये जगह में थोड़ा मुझे लगता है कि लैक हो रहा है। और भोला का जो मतलब किरदार है, जो कैरेक्टर है, उसका जो जो स्पिन ऑफ है, उसका जो बैक स्टोरी है, वो एक गाने के अंदर में पूरा दिखा दिया गया। लगभग मान लीजिए पूरा फिल्म के अंदर में दस मिनट भी उसमें जाया नहीं किया गया। लेकिन मेरे हिसाब से जैसे उनका एक्शन कोरियोग्राफी, एक्शन सीक्वेंस लोग एंजॉय कर रहे थे, तो इमोशनल सीन में भी इमोशनल होना ज़रूरी था, जो यहाँ पे वर्क नहीं करती है। तो भोला का वो पास्ट जो है मेरे हिसाब से और थोड़ा समय लेके उसको दिखाना चाहिए था। अदरवाइज इट्स अ वेरी मतलब entertaining movie, age of the seat movie है जिसको आप पूरा थॉरोली एंजॉय कर सकते हो सिनेमा घर के अंदर में। तो मेरे लिए डेफिनेटली एक रिकमेंडेड मूवी है, आप परिवार के साथ जा सकते हो and this is completely a family movie. तो ओवरऑल आप जाके इस मूवी को इस वीकेंड में एंजॉय कर सकते हो। अब दोस्तों बात करते हैं इस हफ्ते में रिलीज हुई दूसरी कंटेंट की जिसका नाम है गैसलाइट, जो एक आ, मतलब आप बोल सकते हो कि ओरिजिनल फिल्म है, ओटीटी स्पेस में डायरेक्टली रिलीज हो चुकी है। अब sarahalikhan, देखिए सैफ अली खान की ये बेटी है, उनके बारे में यही कहा कहा जाता है कि उन उनको वो देखने में तो बहुत ही सुंदर है, लेकिन उनका एक्टिंग में अभी भी वो दम जो है, वो दमखम जो है नहीं आई है। लेकिन कुछ कुछ कंटेंट है जैसे डिज्नी प्लस हॉटस्टार में उनका पिछला जो फिल्म आया था तो वो मुझे काफ़ी बढ़िया लगा था, बहुत ही बढ़िया उन्होंने एक्टिंग किया था। लेकिन इस फिल्म मैंने ये भी कहा था कि उनका करियर बेस्ट एक्टिंग है जो अक्षय कुमार के साथ, धनुष के साथ जो फिल्म उनकी रिलीज़ हुई थी। लेकिन इस फिल्म के अंदर में ना मुझे वही बात फिर से सता रही थी कि क्या ये sarahalikhan का बेस्ट एवर परफॉर्मेंस है, क्या वो अच्छा एक्टिंग कर सकती है। दोस्तों कहानी जो है वो कहानी एक बहुत ही बड़ी एक राज परिवार की है, जो बेसिकली आप बोल सकते हो कि एक बहुत ही बड़े महल है उनका। और उस महल के अंदर में जो है मतलब यहाँ पे सता फिगर जो है वो उनकी पिताजी का कैरेक्टर प्ले कर रहे हैं। चित्रांगदा सिंह जो है उनकी मम्मी की किरदार प्ले कर रही है, जो उनकी स्टेप मॉम है। और उसी के साथ उस पर्टिकुलर पूरा जो सल्तनत है उसका जो मतलब आप बोल सकते हो वजीर जो है जो उसको संभालता है उस किरदार को Vikrant Massey प्ले कर रहे हैं। और साथ ही में sarahalikhan जो है वो प्ले कर रही है उस फैमिली की गुड़िया की, मतलब छोटी बेटी की जो किरदार जो महारानी के नाम से भी कहलाती है। तो अब वो महारानी बहुत साल अपने परिवार से दूर होने के बाद वो वापस आ रही है और वापस आने के बाद उसकी जो मतलब पिताजी के साथ उसका एक आप बोल सकते हो एक distance, mental and physical distance था, जो उसको मतलब वो उसको फिर से कवर अप करने के लिए घर वापस आ रही है। लेकिन घर वापसी के बाद पता चलता है कि पिताजी मिसिंग है। अब ये पिताजी जो है सता फिगर का क्या हुआ है उनके साथ, वो राज खोलने की कोशिश किया जाएगा पूरा लगभग दो घंटे की इस फिल्म के अ, अं, अ, मतलब अंदर में। अब दोस्तों पॉजिटिव मुझे क्या लगा है, देखिए पॉजिटिव जो मुझे लग रहा था शुरू में, जैसे कि इसमें जो फ्रेम्स है ना, मतलब एकदम स्टार्टिंग में एक छोटा सा नाव आता है ब्रिज के नीचे से, कुछ कुछ नाव से कुछ गिरा देता है पानी के अंदर में, तो ये जो फ्रेम्स आया था मुझे लगा था कि ये काफ़ी बढ़िया एक सिनेमेटिक एक्सपीरियंस होने वाला है। हाँ, जबकि कुछ कुछ जगह में सिनेमेटोग्राफी काफ़ी बढ़िया है, बहुत ही अच्छा लग रहा है ओवरऑल देखने में। और साथ ही में कहेंगे कि यहाँ पे चित्रांगदा सिंह बहुत दिन बाद ये मतलब अ, बहुत ही कम काम करते हैं अ, अ, अभी रिसेंट टाइम में, तो उनको बहुत बढ़िया लग रहा था। हाँ, लेकिन जो उम्र का जो एक होता है ना, उम्र का एक इफेक्ट होता है, वो विजिबल है उनके चेहरे के अंदर में। लेकिन ओवरऑल उनका परफॉर्मेंस मुझे काफ़ी बढ़िया लगा है। लेकिन इसके अलावा ना इस फिल्म के अंदर में ना बहुत खास कुछ है नहीं। फर्स्ट ऑफ ऑल इसकी जो मतलब ये क्रॉस जॉनरा की काम है, तो पहला जो है इसमें एक मिस्ट्री है, ठीक है। दूसरा जो है इसके अंदर में हर हॉरर एलिमेंट भी डाला गया है और थोड़ा भूत उसके साथ जो है उसके साथ मिस्ट्री, ये टोटल ट्रीटमेंट जो डाला गया है ना वो कुछ चालीस पैंतालीस मिनट तक वो वर्क करती है। कहानी काफ़ी डार्क, काफ़ी इंटेंस लगती है, तो for for first five forty five minutes to fifty minutes. लेकिन उसके बाद जो ना एक ऐसा सिचुएशन आता है जहाँ पे अक्षय ओबेरॉय का किरदार जो है वो उनका मतलब मर्डर कर दिया जाता है। तो ये मैं कह दे रहा हूँ कि इस इसके बाद ही फिल्म का पूरा टर्नओवर जो है वो हो जाता है। लेकिन ये जो सिचुएशन है, ये सिचुएशन के मतलब ये सिचुएशन इतना प्रेडिक्टेबल लगेगा और ये सिचुएशन के टाइम में आपको एक स्पून फीडिंग करवाया जाएगा कि आपको सोचने में मजबूर किया जाएगा भाई ऐसा ही हुआ है, ऐसा ही हुआ है। लेकिन सच बोलिए तो इसमें कौन एक्चुअली इसके पीछे राज क्या है, किसने सारा जो है ये कांड जो इसने रचाया है, वो आपको पहले सीन में ही पता चल जाएगा। मतलब the way they look, the way they speak, वो देखने से आप समझ जाओगे कि यही घोटाला यहीं पे है। लेकिन आपको जोर ज़बरदस्ती जो है ना मतलब बहुत सारे एलिबाइज क्रिएट किया मतलब करवाया जाएगा जिसके आपको लगे नहीं ये भी हो सकता है, नहीं ये भी हो सकता है, नहीं ये भी हो सकता है ये। और आखिर में जाके, क्यों मैं कह रहा हूँ कि इसमें स्क्रीन प्ले में बहुत सारा फॉल्ट है, और आखिर में जाके आप जब देखोगे कि असल में जो sarahalikhan का जो खुलासा है, उसका किरदार का जो खुलासा है, वो खुलासा जब होता है वो आपको एकदम ही बिलीवेबल नहीं लगेगी। आपको लगेगा कि भाई ये कैसे हो सकता है, इंसान इतना बुद्धू, इतना बेवकूफ़ कैसे हो सकता है को कि वो आ, मतलब एक इंसान से दूसरा इंसान का जो पहचान है वो पहचान कैसे मिट सकता है। तो ऐसा एक सिचुएशन, ऐसा माहौल होगा। आपको पूरा फिल्म देखने के बाद अंत में जाके ऐसा फील होगा भाई हम लोगों को बेवकूफ़ बनाया गया, ये ऐसा कोई होता है क्या, मतलब यही वाला फीलिंग आपको आएगा। और सच बोले तो इसमें मुझे सा, sarahalikhan का परफॉर्मेंस उतना खास लगा नहीं, आ, जैसे कि मैं उम्मीद कर रहा था तो उतना खास उनका परफॉर्मेंस है नहीं। और सबसे डिसअपॉइंटिंग है Vikrant Massey का परफॉर्मेंस, जो अच्छे परफॉर्मेंस के लिए जाने जाते हैं, इस फिल्म के अंदर में उनका परफॉर्मेंस बहुत ही पैथेटिक है। और साथ ही में जो सह कलाकार है उनका भी परफॉर्मेंस उतना खास लग नहीं रहा है। फिल्म की बैकग्राउंड स्कोर उतना इंप्रेसिव है नहीं। हॉरर जहाँ पे आप बोल सकते हो कि हॉरर सीन्स जो है उसको थोड़ा वर्कआउट करवाने की कोशिश की गई है, लेकिन वो जो ट्रीटमेंट है कि मतलब वो जंप कट होके दूसरा कुछ सीन्स आ जा रहा है, दूसरा कोई चला जा रहा है, पीछे से कोई हट जा रहा है, कोई खड़ा हो जा रहा है, मुर्दा खड़ा हो जा रहा है, ये सब चीज़ चीज़ें बहुत ही क्लीशे है, बहुत बार हम लोग देख चुके हैं, वो उतना इम्पैक्ट नहीं क्रिएट करती है। तो इस कारण से दोस्तों मेरे लिए फिल्म उतना वर्क नहीं करते हैं। हाँ, प्रीफेस मुझे काफ़ी अच्छा लगा था। मैंने जैसे कि आपको कहा कि ओवरऑल मतलब सिनेमाटोग्राफी जो आपका जो सीन्स वगैरह जो शुरू में दिखाया जा रहा था काफ़ी इंप्रेसिव लग रहा था, लेकिन एट द एंड मैं काफ़ी डिसअपॉइंटेड हूँ इस पर्टिकुलर मूवी से। तो मेरे लिए एक एवरेज वॉच है, तो आपका अगर सब्सक्रिप्शन है आपके पास तो आप इसको देख सकते हैं, अदरवाइज़ उतना वर्थ नहीं है। तो दोस्तों यही था बेसिकली मेरा दो review, two in one review for this week's two major content release. तो कैसा लगा आपको, आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हो। कुछ भी अगर इस वीडियो से अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं आपके साथ मेरा अगला कोई वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।